बिहार सरकार की तरफ से अब तक शराब की सूचना देने की अपील की जा रही थी, लेकिन इस मामले में एक महिला मुखिया बिहार सरकार से भी आगे निकल गई है। महिला मुखिया की तरफ से शराब की सूचना देने की सिर्फ अपील नहीं की गई है, बल्कि उन्होंने ऐलान तो उसे इक्यावन सौ रुपए का नगद इनाम दिया जाएगा। अब उनके इस ऐलान के बाद जमकर चर्चा चल रही है। और आपको हम एक और बात बता दें कि सहरसा जिले से ताल्लुक रखने वाली यह महिला मुखिया जनता दल यूनाइटेड से भी जुड़ी हुई है। सबसे खास बात है कि कुछ दिन पहले तक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जब समाज सुधार यात्रा कर रहे थे, तब वे खास तौर पर महिलाओं से अपील कर रहे थे और इसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका पंचायत स्तर पर चुनी गई महिला प्रतिनिधि भी निभा रही थी। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। महिला मुखिया की जब बात आती है तो हम इसलिए भी ज्यादा चर्चा करते हैं क्योंकि बिहार में महिला प्रतिनिधियों की हालत क्या है वह हम सब जानते हैं। मेरे कहने का मतलब है कि महिला प्रतिनिधि सिर्फ अपना चेहरा दिखाने के लिए होती है, बल्कि असली काम उनके अपने घर का कोई पुरुष ही कर रहा होता है। लेकिन जब कोई महिला खुद से सामने आकर अपना फैसला लेती है और खुद को साबित करती है, तब उसके बारे में बात करना जरूरी होता है। इसी प्रकार की खबर सहरसा से आई, जहां की एक महिला मुखिया ने ऐलान किया है कि अगर कोई भी शराब की सूचना उन्हें लाकर देगा तो वह उसे इक्यावन सौ रुपए का इनाम देगी। सहरसा जिले में आने वाले बीरगांव पंचायत की मुखिया अर्चना आनंद ने यह बड़ा ऐलान किया है। सबसे खास बात है कि अर्चना आनंद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड से भी जुड़ी हुई है और उन्होंने कहा है कि अगर हमारे पंचायत से जुड़ी हुई किसी शराबी की सूचना या फिर शराब की सूचना कोई भी देगा तो हम उसे इक्यावन सौ रुपया इनाम देंगे। अपने समाज सुधार यात्रा के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी लगातार महिलाओं को लेकर बातचीत कर रहे थे और कह रहे थे कि अगर महिला चाहे तब निश्चित रूप से सकारात्मक बदलाव आ सकता है। उन्होंने जीविका दीदियों को लेकर काफी कुछ कहा था और कहा था कि अगर महिला सीधे पुलिस को यह सूचना नहीं दे सकती तो जीविका दीदियों के माध्यम से वह पुलिस तक सूचना पहुंचा सकती है। वे बार बार अपने समाज सुधार यात्रा के दौरान महिलाओं को विशेष रूप से संबोधित करते रहे और कहते रहे कि यह सब कुछ महिलाओं के हित में किया जा रहा है, उनके हित में फैसला लिया जा रहा है और अगर महिला साथ देंगी तो यह और भी ठीक होगा। अब इसी कड़ी में महिला मुखिया अर्चना आनंद की तरफ से यह कहा गया कि वह सूचना देने वालों को इनाम देगी। जब यह ऐलान हुआ तो अर्चना आनंद की चर्चा भी शुरू हुई। हमने भी इसलिए सोचा कि आपको इस ऐलान के बारे में भी बताया जाए और इस महिला मुखिया के बारे में भी बताया जाए। जिस महिला मुखिया ने यह ऐलान किया है वह सहरसा जिले के जदयू महिला प्रकोष्ठ की जिला अध्यक्ष भी हैं। और हमने आपको अभी बताया कि अर्चना आनंद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड से भी जुड़ी हुई हैं। फिलहाल कुछ वक्त पहले आपको याद होगा कि बिहार सरकार की तरफ से एक और ऐलान किया गया था कि अब अगर कोई भी मीटिंग होगी तो वहां महिला मुखिया को खुद पहुंचना होगा, ना कि अपनी जगह पर किसी प्रतिनिधि को भेज देना होगा।
हमने उस फैसले के बारे में भी बताया था और हमारे ख्याल से यह सब कुछ ठीक है जिससे कि महिलाएं राजनीति की मुख्य धारा में आ सके। अगर ऐसा होगा तो निश्चित रूप से महिला सिर्फ नाम की मुखिया नहीं रहेगी, बल्कि वह अपना कर्तव्य भी समझेगी और अपना काम भी करेगी। बाकी आपको महिला मुखिया द्वारा किया गया ऐलान कैसा लगा जरूर बताइएगा। बाकी सरकार की तरफ से जो फैसला लिया गया था कि अब किसी भी मीटिंग में महिला प्रतिनिधि को खुद शामिल होना होगा, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं उसे भी बताइएगा। सरकार द्वारा किए गए इस फैसले की प्रशंसा भी काफी की गई थी और कहा गया था कि कोई की महिला प्रतिनिधि जो है अपने अधिकारों को समझेगी और खुद को मुखिया पति बताकर काम करने वाले लोगों पर भी अब नकेल कसा जा सकेगा, उन्हें रोका जा सकेगा। फिलहाल अगर शराबबंदी की बात करें तो सरकार की तरफ से लगातार इसे सफल बनाने के लिए कोशिश हो रही है, तो दूसरी तरफ लगातार शराबबंदी पर सवाल भी उठाया जा रहा है। और इसी सिलसिले में हमने आपको आज ही बताया कि शराबबंदी कानून में कुछ संशोधन होने वाला है। बाकी अगर आगे कुछ नया अपडेट आएगा या फिर कुछ नई जानकारी आएगी तो उसे हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। आप क्या सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर भी करते जाइएगा। अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगली वीडियो में। कैमरे पीछे खड़े हूं प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।